Hello everyone, welcome to my YouTube channel technical civil engineer. So friend, technical civil engineer में आज हम जो आपकी बात करेंगे, हम जो है आपका Earthquake रेजिस्टेंट बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन यानी कि जो है भूकंप प्रतिरोधी भवन निर्माण की बात करेंगे। सो फ्रेंड, इसमें आज का जो आपका टॉपिक रहेगा, भूकंप जो है क्यों आते हैं, भूकंप क्या है, और थोड़ा जो है हम जो है अर्थ का जो इंटरनल स्ट्रक्चर है उसके बारे में जो है बात करेंगे। सबसे पहले Earthquake क्या है, जनरली तो आप जानते ही हैं कि low probability but high risk, यानी कि निम्न संभावना वाली लेकिन क्या है कि बड़ी आपके पास क्या है विपत्ति है। भूकंप कभी भी आ सकते हैं, न तो हम इसे रोक सकते हैं और न ही इसके लिए जो कोई प्रिडिक्शन जो है हम कर सकते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम बात करेंगे कि Earthquake में सबसे पहले फ्रेंड्स आप देखिए कि इस तरीके से देखिए लेयर्स ऑफ द अर्थ, यानी कि जो भी हमारी पृथ्वी है आपको पता है कि फोर लेयर्स में जो है इसको हम कैटेगराइज करते हैं, या हम कहें कि इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ, यानी कि जो पृथ्वी है पृथ्वी की आंतरिक संरचना जो है क्या है। सबसे पहले बात करेंगे फ्रेंड, उसके बाद जो है हम जो है Earthquake को समझेंगे क्या Earthquake है, क्योंकि आप भी जानते हैं कि जो Earthquake है आपको कोई पहले से कोई बता के तो आता नहीं है, कभी भी आ सकता है, ना तो हम इसे रोक सकते हैं, तो हमारे हाथ में कुछ नहीं है। तो हम कह सकते हैं कि जो भी हम जो Earthquake का जो भी हम जो इससे रिलेटेड जो भी हम बात करेंगे उसको हम जो है सीस्मोलॉजी के अंतर्गत जो है बात करते हैं, यानी कि भूकंप विज्ञान के अंतर्गत। सबसे पहले हम यहाँ अभी अभी बात करेंगे कि आपका जो इंटरनल स्ट्रक्चर है अर्थ का। सो फ्रेंड, अगर भूकंप क्या है उसको जानने से पहले कि भूकंप कैसे आते हैं, उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो हमारा अर्थ है उसका इंटरनल स्ट्रक्चर क्या है, क्या उसका फिगर है। तो सबसे पहले बात करते हैं, यहाँ पर आप देख लीजिए इस तरीके से जो है आप ये, ये ग्लोब है, यानी कि आप इसको मान लीजिए कि यह आपका जो है एक वाटरमेलन है और इसका हमने जो है वन बाई फोर्थ जो है पार्ट जो है कट कर लिया, यानी कि इस तरीके से आपको दिख रहा है। तो सबसे पहले फ्रेंड देखिए जो आपका वाइट पार्ट अंदर दिख रहा है, जो वाइट पार्ट सबसे इनर पार्ट है, सबसे भीतरी जो पार्ट है वह है आपका इनर कोर, यानी कि इनर कोर आपका हो गया भीतरी कोर। उसके बाद बात करते हैं फ्रेंड जो आपका येलोइश पार्ट दिख रहा है यह आपका जो है आउटर कोर है, यानी कि जो है बाहरी कोर। उसके बाद जो थर्ड है आपका, इसे हम मेंटल बोलते हैं, और जो फोर्थ पार्ट आता है जो बाहरी जो आपका अर्थ क्रस्ट है, यानी कि जिस पर हम रहते हैं, वह आपका जो है भूपर्पटी यानी कि अर्थ क्रस्ट है। सबसे पहले फ्रेंड इतना समझिए आप। उसके बाद देखिए फ्रेंड जो आपका ये आपका जो वाइट पार्ट है जिसको हम इनर कोर बोलते हैं, तो फ्रेंड इनर कोर भीतरी कोर क्या है, इसका जो डायमीटर है फ्रेंड, इसका डायमीटर आपका जो है यानी कि 1290 यानी कि जो है 1290 1290 किलोमीटर की जो है अप्रॉक्स है। यानी कि ये मान लीजिए कि अर्थ के अंदर, पृथ्वी के अंदर 1290 किलोमीटर व्यास का डायमीटर का एक जो है लेयर है, यानी कि 1290 किलोमीटर उस लेयर की जो है थिकनेस है। अब इस इंटरनल, अगर हम इस इंटरनल जो है स्ट्रक्चर की बात करें या इस इंटरनल कोर की बात करें तो फ्रेंड इसमें क्या होता है कि इस इनर कोर में आपका क्या आता है, जैसे निकल और आयरन जैसी जो आपके हैवी मेटल्स हैं वह जो है ये इसके अंतर्गत आते हैं। यानी कि इनर कोर जो आपका भीतरी कोर है उसमें निकल और जो है आपका लोहे जैसी भारी धातुओं से जो है मिलकर बना है। उसके बाद अब जो आपका इनर कोर होगा यह आपका जो है किस तरीके से होगा, यह आपका जो है सॉलिड स्टेट में होगा, यानी कि जो इनर कोर है यह आपका जो है सॉलिड स्टेट में होता है।
अब इनर कोर का आपका जो टेम्परेचर रहेगा, सबसे ज़्यादा जो टेम्परेचर है आपका अर्थ में, अर्थ की जो इनर कोर है, भीतरी कोर है, उसका टेम्परेचर सबसे हाईएस्ट रहेगा, यानी कि कितना रहेगा, लगभग जो है 2500 डिग्री सेल्सियस, यानी कि 2500 डिग्री सेल्सियस के अप्रॉक्स जो है इसका तापमान रहेगा। और इसका जो प्रेशर रहेगा, यानी कि दाब जो है इसमें रहेगा फोर मिलियन जो है एटमॉस्फेरिक प्रेशर रहेगा। और आप जानते हैं कि वन मिलियन इक्वल टू जो है टेन लाख। तो और जो इसका डेंसिटी रहेगा इनर कोर का, टेम्परेचर की बात होगी, प्रेशर की बात होगी, जो इसका आपका जो इसका क्या रहेगा, डेंसिटी रहेगा, वह जो है थर्टीन पॉइंट फाइव ग्राम पर जो है सेंटीमीटर क्यूब के आसपास जो है रहेगा। अब आपको पता है फ्रेंड, जो इनर कोर है, इनर कोर का जो है, जो इनर कोर है, इनर कोर का आपका टेम्परेचर काफ़ी अधिक है, प्रेशर काफ़ी अधिक है, और जो आपका डेंसिटी है वह भी जो है, डेंसिटी है वह भी जो है काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि सबसे जो आपका हाईएस्ट जो हॉटेस्ट पार्ट है वह यही है। यहाँ पर क्या हुआ कि जब आपके रिएक्शंस होते हैं तो इस कोर का जो टेम्परेचर है वह सबसे ज़्यादा है। उसके बाद जब हम आउटर कोर में आएँगे तो टेम्परेचर हो गया, प्रेशर हो गया, डेंसिटी थोड़ी जो है डिक्रीज हो जाएगी। उसके बाद जब इस पार्ट से आउटर कोर से हम मेंटल में आ जाएँगे तो तीनों चीज़ जो है और डिक्रीज हो जाती हैं। और जो आपका क्रस्ट है, क्रस्ट पे जो है आपका, आपको पता है कि ठंडा है, यानी कि 25 से लगभग 37 डिग्री सेल्सियस के अप्रॉक्स जो है टेम्परेचर रहता है हमारे पृथ्वी का, जिस पर हम जो है रहते हैं। तो इस तरीके से जो है डिक्रीज होता है। आप जो है अभी अभी हम बात करेंगे तो उसके बाद जो है फ्रेंड्स, आप आपके लिए जो है मैंने ये डायग्राम बनाया है, आप इसे देखिए इस तरीके से। तो इसमें क्या कहा मैंने, जो इनर कोर है, इनर कोर आपका जो है किस तरीके से हो गया, सॉलिड स्टेट में रह गया, जो आपका निकल और आयरन जैसे मेटल से बना है। इसका जो टेम्परेचर है फ्रेंड, लगभग जो है आपका 2500 डिग्री सेल्सियस के अप्रॉक्स है, और जो इसका प्रेशर रहेगा फोर मिलियन जो है आपका, फोर मिलियन जो है एटमॉस्फेरिक जो है प्रेशर रहेगा। और जो डेंसिटी है यहाँ पर जो है 13.5 जो है ग्राम पर जो है सेंटीमीटर क्यूब के जो है अप्रॉक्स है, यानी कि इनर कोर की बात कर रहा हूँ, क्योंकि जितना भी आपका पृथ्वी की जो आपकी सबसे इनर जो आपकी कोर है, भीतरी कोर, यहीं पे सबसे ज़्यादा आपको तापमान देखने को मिलेगा, दाब देखने को मिलेगा। इसलिए जो रिएक्शंस होते हैं यहीं से आपके जो मैग्मा यानी कि जो लावा फॉर्म बाद में जब आपके रिएक्शन करते हुए जो बाहर की ओर आते हैं, क्योंकि जो आपका अर्थ क्रस्ट है इस पर आपके क्या है कि जगह जगह आपके क्रैक्स देखने को मिलेंगे इस तरीके से। तो जो क्रैक्स होते हैं, जब क्या होता है कि इंटरनल रिएक्शंस होते हैं तो उच्च दाब और ताप की जब अभिक्रियाएं होती हैं तो क्या होता है कि जो आपकी इस तरीके से जो मैग्मा फॉर्म होता है, जो अंदर की जो धातुओं से मिलकर बना है, ये जब पिघलता है तो मैग्मा फॉर्म क्या होता है, इन क्रैक्स के जरिए जो है हमारे अर्थ क्रस्ट पर जो है देखने को मिलता है। आप जानती हैं कि जो इंडोनेशिया हो गई, जापान हो गया, अमेरिका, इन जगहों पर जो है काफ़ी ज़्यादा आपको जो है लावा जो है देखने को मिलते हैं, यानी कि वहाँ पर वोल्केनो जो है आते रहते हैं। तो अब जब ये मैग्मा क्या होता है कि जब सतह पर आता है, क्योंकि यहाँ तो टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है, दाब भी काफ़ी ज़्यादा है, तो जब ये आ, लाल जो है तख्त यानी कि एकदम गर्म फॉर्म में जो बाहर निकलता है, तो धीरे धीरे क्या होता है कि हमारा यहाँ का जो अर्थ का जो टेम्परेचर है वह आपका 25 से जो है 37 डिग्री सेल्सियस के अप्रॉक्स जनरली जो है रहता है। तो जब यहाँ आता है तो यह कोल्डन स्टेट हो जाती है, ठंडी अवस्था में हो जाता है। और यहाँ फिर क्या होता है कि यही जो चीज़ें हैं, यही जो पदार्थ हैं, ठंडी अवस्था में आके जो है ठंडे अवस्था में आके जो है धीरे धीरे जो है कठोर होने लगते हैं और यही जो है फिर रॉक का जो है निर्माण करते हैं नई नई चट्टानों का निर्माण करते हैं। उसके बाद बात करेंगे इनर कोर के बाद आउटर कोर की बात करते हैं। आउटर कोर फ्रेंड जो है इसका जो डायमीटर है आउटर कोर का, इनर कोर का डायमीटर आपका जो था, इनर कोर का डायमीटर आप यहाँ पर देख लीजिए कि आपका जो है 1290 जो है किलोमीटर के अप्रॉक्स है। आउटर कोर जो है इसका जो डायमीटर है आपका जो है लगभग जो है 2200 किलोमीटर के जो है अप्रॉक्स है। यानी कि आउटर कोर की जो लेयर्स हैं, यानी कि जो बाहरी कोर, जो बाहरी कोर है, इस लेयर्स की थिकनेस जो है 2200 किलोमीटर के जो है अप्रॉक्स है। उसके बाद बात करेंगे फ्रेंड जो आपका आउटर कोर है, आउटर कोर आपका क्या है कि इनर कोर आपका सॉलिड स्टेट में, आउटर कोर आपका जो है लिक्विड स्टेट में रहेगा। अब यहाँ पे क्या हुआ कि जो भी आपके टेम्परेचर हैं, जो भी आपके एटमॉस्फेरिक प्रेशर है या जो भी आपका जो डेंसिटी है, वह इनर कोर के कंपैरिजन में, यानी कि इसके कंपैरिजन में यह क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, कम हो जाता है। उसके बाद बात करते हैं कि जो आपका थर्ड जो आपका लेयर है, यानी कि जो मेंटल है, मेंटल का जो डायमीटर है फ्रेंड, मेंटल का डायमीटर देखिए मैं इधर लिखता हूँ इस तरीके से, देखिए आप जो है मेंटल, मेंटल का डायमीटर आपका जो है लगभग जो है ट्वेंटी नाइन, यानी कि जो है ट्वेंटी नाइन हंड्रेड किलोमीटर के अप्रॉक्स है, उनतीस सौ किलोमीटर के अप्रॉक्स जो है आपका जो मेंटल है इसका जो है डायमीटर है। अब होता क्या है, जो आपका मेंटल वाला जो पार्ट है, यानी कि यह आपका जो है सेमी सॉलिड में जो है दे, देखने को मिलेगा, यह आपको जो है आ, सेमी सॉलिड स्टेट में जो है आपको देखने को मिलता है, यानी कि जो है अर्ध ठोस अवस्था में देखने को आपको जो है मिलता है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जो आपका मेंटल है, यहाँ पे भी क्या हुआ कि फ्लो होने की क्षमता होगी, जो भी आपके मेटल्स जब यहाँ उच्च ताप और दाब की अभिक्रिया होगी या जो भी रिएक्शंस होंगे तो उनके जरिए जो मैग्मा फॉर्म है बाहर की ओर जो है बहने की प्रवृत्ति रखता है, तो सेमी सॉलिड स्टेट में यह होता है। अब जो सेमी सॉलिड स्टेट है इसमें भी टेम्परेचर हो गया, प्रेशर हो गया और जो आपका डेंसिटी है यह जो है इनर कोर के कंपेरिजन में जो है कम हो जाता है। उसके बाद बात करते हैं जो आपका सबसे आउटर जो पार्ट है, यानी कि इसको हम बोलते हैं आपका जो है अर्थ क्रस्ट। इस तरीके से देखिए आप जो है अर्थ क्रस्ट, अर्थ क्रस्ट क्या है फ्रेंड, भूपर्पटी, यानी कि जिस पर हम जो है रहते हैं, यानी कि ये वाला जो पार्ट है, जो ये आपका जो है ग्रीन पार्ट दिख रहा है इस तरीके से जो है, यह आपका जो है अर्थ क्रस्ट है, पृथ्वी जिस पर हम जो है रहते हैं। फ्रेंड्स इसका जो आपका डायमीटर होता है, अर्थ क्रस्ट का डायमीटर जो है आपका फाइव टू जो है आपका फोर्टी किलोमीटर के जो है फाइव टू जो है एक मिनट यहाँ पर देखिए आप जो है फाइव टू जो है फोर्टी किलोमीटर के जो है अप्रोक्स जो है आपका होता है, यानी कि पाँच से चालीस किलोमीटर के अप्रोक्स आपका जो है अर्थ क्रस्ट का डायमीटर होता है। अब जो अर्थ क्रस्ट भूपर्पटी है जिस पर हम रहते हैं, अब इस पर क्या है टेम्परेचर आपका जो है ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस के अप्रोक्स होता है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है, कभी कभी इससे थोड़ा कम भी हो सकता है, नहीं नॉर्मल जो हम लेते हैं यानी कि जो है आपका सामान्य अवस्था में पच्चीस डिग्री सेल्सियस जो है मान के चलता है। अब जो यहाँ पर क्या होता है कि अर्थ क्रस्ट पे आपकी जो लेयर्स हैं, ये आपकी जो बनी है यह बेसाल्ट और जो है ग्रेनाइट इसमें जो है मेन। जब हम मैंने आपको जो है कंक्रीट टेक्नोलॉजी से रिलेटेड लेक्चर्स बताया था तो उसमें मैंने जो है क्लासिफिकेशन ऑफ रॉक्स का जो है पूरा डिटेल क्लासिफिकेशन किया है। तो क्या आपके जो है आपके सेडिमेंट्री रॉक जो है आफ्टर मेटामॉर्फिज्म किसमें चेंज हो जाती है, ये सब जो है आप वहाँ देख लीजिए। यहाँ पर मैं आपको कहूँगा कि बेसाल्ट और ग्रेनाइट जो है इसमें मेन होते हैं, यानी कि अर्थ क्रस्ट पर आपको बेसाल्ट और जो है ग्रेनाइट स्टोन जो है आपको देखने को मिलते हैं, यानी कि उन्हीं की रॉक्स जो है मिलकर बनती हैं। तो यह क्या होते हैं कि लाइट मेटल से बनी हुई है। अब जो आपका अर्थ क्रस्ट है, अर्थ क्रस्ट आपको जो है यह भी आपको जो है इनर कोर की भांति जो है सॉलिड स्टेट में जो है देखने को मिलती है, यानी कि जैसे आपका इनर कोर था, इनर कोर की भांति जो है आपको सॉलिड स्टेट में जो है देखने को मिलता है। अब जो यहाँ पर टेम्परेचर रहेगा फ्रेंड, यहाँ पे जो आपका टेम्परेचर रहेगा अर्थ क्रस्ट पर 25 डिग्री सेल्सियस और जो प्रेशर रहेगा फ्रेंड यहाँ पे जो है लगभग वन एटमॉस्फेरिक जो है, वन जो है एटमॉस्फेरिक जो है प्रेशर रहेगा आपका। और जो आपका डेंसिटी है यहाँ पे जो है डेंसिटी आपका 13.5 ग्राम पर सेंटीमीटर से घटकर लगभग जो है डेढ़ यानी कि 1.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब के जो है अप्रोक्स जो है हो जाएगा। तो इस तरीके से फ्रेंड देखिए कि जो आपका अर्थ क्रस्ट है उसका जो है क्लासिफिकेशन किया गया है। इसके जो है टेम्परेचर को ध्यान में रखिए, प्रेशर को ध्यान में रखिए और जो डेंसिटी है उसको ध्यान में रखिए। फ्रेंड इसको बताने का मेन मकसद ये था कि आप जो आप ये जानेंगे कि Earthquake क्या है या Earthquake कैसे आते हैं, तो उससे पहले आपको जो है यह जानना जो है काफ़ी ज़रूरी है। फ्रेंड इसके बाद मैं सीधे आपके बात करूँगा कि जो आपके हमारे जो Earthquake हैं या जो Earthquake हैं वह किस तरीके से आते हैं या Earthquake क्या है। तो आपने देखा कि लो प्रोबेबिलिटी बट जो है हाई हाई रिस्क है। अब हमारे हाथ में इसे जो है रोकना तो है नहीं। अब जो भी इसका स्टडी करना होगा, हम जो है जो भी इसका स्टडी करेंगे वह जो है हम जो है सिस्मोलॉजी के अंतर्गत करेंगे, यानी कि भूकंप विज्ञान के अंतर्गत जो है इनका स्टडी किया जाता है। अब जो अगर मैं कहूँ कि अगर मैं Earthquake की बात करूँ तो आप जानते हैं कि गुजरात का जो भुज प्रांत है, जो गुजरात का जो भुज क्षेत्र है, लगभग जो है उसमें ट्वेंटी सिक्स जो है जैन आपका जो है ट्वेंटी सिक्स जैन 2001 को, यानी कि 26 जनवरी 2001 को जो है वहाँ जो है आपके भुज प्रांत में जो है भूकंप आया था। तो इंटेंसिटी जो वहाँ पर आकी गई थी, जो उसकी तीव्रता थी भूकंप की उस टाइम लगभग 6.5 के अप्रॉक्स जो है मापी गई। अब गुजरात के भुज क्षेत्र में अब जनरली क्या है कि यहाँ का जो हमारे भारत में क्या है कि अभी जो है इतना डेवलप नहीं है, यानी कि Earthquake रेजिस्टेंट बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन पर ज़्यादा जो है ध्यान नहीं दिया था। मेन जो ये टॉपिक है यह आपका जो है भूकंप प्रतिरोधी भवन निर्माण के सब्जेक्ट से ही है, जो आपका सिविल इंजीनियरिंग का जो है सिक्स्थ सेम का जो है सब्जेक्ट है। सो फ्रेंड भूकंप प्रतिरोधी भवन निर्माण का मतलब ये है कि हमने जो भी भवन का निर्माण करना है उस पर यह ध्यान देना है कि हम उसको जो है उसमें शेयर वॉल प्रोवाइड कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, उसमें हम जो है बीम और कॉलम्स का यूज कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। यानी कि कहने का मतलब यह है कि हमें जो भी हमने जो कंस्ट्रक्शन करना है वह जो है हमें Earthquake रेजिस्टेंट बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन करना है, यानी कि वह जो है हमारे जो है भूकंप के प्रतिरोधी हो, भूकंप से जो है प्रतिरोध करे, यानी कि वह फ्रेम्ड स्ट्रक्चर हो। आजकल जो भी स्ट्रक्चर बनाए जाते हैं ज़्यादातर जो है फ्रेम्ड स्ट्रक्चर के तहत ही जो है निर्माण किया जाता है। अब जब गुजरात में उस टाइम में 2001 में भूकंप आया तो ज़्यादातर जो वहाँ आपकी जो मैशनरी थी वह आपकी जो है आर आर है, रैंडम रबल है। तो रैंडम रबल आप भी जानते हैं कि स्टोन मैशनरी जो है ज़्यादा जो है सक्सेस नहीं है, क्योंकि गारे की चिनाई होती है। तो Earthquake में जब आपकी जब सेक ग्राउंड जब सेक करने लगती है तो उस टाइम में हलचल के कारण जो है आपकी रैंडम रबल जो है कारगर सिद्ध नहीं हुई है।
तो वहाँ क्या हुआ कि जब आपका गुजरात के भुज प्रांत में भूकंप आया उस समय 2001 में तो वहाँ पर लगभग जो है, लगभग अप्रॉक्स जो है, लगभग ट्वेंटी थाउज़ेंड के अप्रॉक्स जो है लोगों की जो है मृत्यु हुई, यानी कि इतने लोग जो है डेड हुए और लाखों की संख्या में लोग घायल हो गए। और इसी जब इंटेंसिटी का जब अमेरिका में भूकंप आया तो वहाँ जो है आ, आपके जो है एक या दो व्यक्तियों की मौत हुई वो भी जो है आपके हार्ट अटैक के कारण। तो वहाँ का जो फ्रेम्ड स्ट्रक्चर वहाँ का जो स्ट्रक्चर है कंस्ट्रक्शन है वह जो है बिल्कुल जो है आपका framed structure earthquake resistant building construction के तहत जो है फ्रेम्ड स्ट्रक्चर पर ध्यान दिया था। अब भारत में भी जो है काफ़ी जो है फ्रेम्ड स्ट्रक्चर के तहत ही जो है कंस्ट्रक्शन वर्क हो रहा है। तो आपकी इनिशियल कॉस्ट तो ज़्यादा आती है बट क्या होता है कि टाइम ड्यूरेशन बीतने के साथ साथ यह आपके लिए जो है काफ़ी इकोनॉमिकल है। अगर आपकी लाइफ बच जाती है तो इससे ज़्यादा इकोनॉमिकल क्या रहता है आपके लिए। उसके बाद बात करेंगे फ्रेंड अब इसी संबंध में क्या है कि जो आप हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट है इंडियन गवर्नमेंट क्या कर रही है कि जो Earthquake से रिलेटेड इसने एक जो है स्कीम चलाई। हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट है इंडियन गवर्नमेंट ने जो है एक स्कीम चलाई जो है N P triple E friends हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट है उसने जो है एक एन पी ट्रिपल ई करके जो है एक स्कीम चलाई, यानी कि जो है आपका यह आपका क्या है कि नेशनल नेशनल प्रोजेक्ट ऑफ़ जो है Earthquake इंजीनियरिंग जो है इस एजुकेशन का जो है आ, हमारा जो है एक जो है इन्होंने जो है एक योजना चलाई यानी कि जो है आपकी जो भूकंप अभियांत्रिकी जो शिक्षा है उसका जो है राष्ट्रीय स्तर पर जो है एक प्रोजेक्ट चला है नेशनल प्रोजेक्ट ऑफ़ जो है earthquake engineering education national project of earthquake engineering जो है Earthquake इंजीनियरिंग जो है एजुकेशन यानी कि ट्रिपल ई है। तो इसमें क्या हुआ कि जो भी आपके जो सिविल इंजीनियर्स हैं या जो भी आपके वास्तुकार यानी कि आर्किटेक्ट हैं या जो भी आपके जो बिल्डर्स हैं या जो भी कंस्ट्रक्टर हैं तो उनको क्या हुआ कि सीस्मिक के बारे में या Earthquake के बारे में जो है समुचित जो है जानकारी जो है दी गई। यानी कि कैसे आप जो है बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन, ऐसा बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन आप कैसे करेंगे जो आपका क्या हो रेसिस्टेंट हो, Earthquake रेसिस्टेंट हो, भूकंप का जो है प्रतिरोध कर सके। तो इससे संबंध में उन्हें जो है जानकारी दी गई थी। तो एन पी ट्रिपल ई जो है उस टाइम में योजना जो है काफ़ी जो है पॉपुलर भी हुई, तो इसी के तहत जो है किया जाता है। अब उसके बाद बात करें फ्रेंड्स जनरली जो आपके Earthquake हैं टाइम टाइम पर जो है काफ़ी अधिक आए हैं। अभी देखिए आप जो है आज जो है संडे का दिन उत्तरकाशी में भी लगभग जो है आपका 2.5 इंटेंसिटी का जो है तीव्रता का भूकंप जो है देखने को मिला। यानी कि जो ग्राउंड जो सेकिंग जो किया उसने जो है उसकी जो इंटेंसिटी रही 2.5 रही। आज की बात कर रहा हूँ मैं, आपकी जो है दो अक्टूबर आज की बात कर रहा हूँ। तो लगभग जो है दस बज के तैंतालीस मिनट पर सुबह जो है भूकंप जो है वहाँ आया है, यानी कि इंटेंसिटी जो थी उसकी काफ़ी कम थी टू पॉइंट फाइव। जनरली जो आपके जो Earthquake आते हैं या भूकंप आते हैं उनकी जो इंटेंसिटी जो है आपकी अगर जो है टू पॉइंट फाइव या थ्री के अप्रॉक्स रहे तो वह जो है ज़्यादा आपके लिए नुकसानदेह नहीं है। लेकिन जब इससे ज़्यादा बढ़ता है तो फिर आपकी सीस्मिक जोन जो है फोर या फिफ्थ में जब कैटेगराइज किया जाता है तो यह काफ़ी आपके लिए जो है नुकसानदेह जो है साबित हो सकता है। फ्रेंड जो अब जो टाइम ड्यूरेशन रहती है इनकी लगभग जनरली जो ज़्यादातर जो है आपके सिक्सटी सेकंड के अप्रॉक्स ही जो है आते हैं या इससे विरले ही जो है सिक्सटी सेकंड से ज़्यादा जो है इनकी लंबे समय तक जो है आपके भूकंप आते हैं। अब ऐसा है कि समय समय पर इनके झटके जो है कब तक महसूस किए जाए वह नहीं कहा जा सकता कि इस क्षेत्र में अगर भूकंप आ जाए। तो उसके बाद भी हम जानते हैं अब भूकंप क्या होता है फ्रेंड, जब आपका जब ये ग्राउंड लेवल है आप देखिए कि जब ये ग्राउंड लेवल है, अब ग्राउंड लेवल से माना यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे इसका फोकस है, जब Earthquake आ रहा है तो उसका जो फोकस है ग्राउंड लेवल से यहाँ पे है। अप्रॉक्स मान लीजिए कि यह आपका जो है, अगर पहले आप ये मान लीजिए कि यह आपका जो है टेन किलोमीटर नीचे है, यानी कि ग्राउंड से टेन किलोमीटर नीचे। अब भूमि सतह से अगर दस किलोमीटर नीचे है तो कोई ज़्यादा गहराई पर भी नहीं है भूकंप। तो इस केस में जब भूकंप आता है फ्रेंड, ये आपका फोकस हो गया, ये उस टाइम में क्या है माना फोकस है। तो फोकस है, जब आपका फोकस की जो डेप्थ है, जब ग्राउंड लेवल से फोकस की जो डेप्थ है उसकी जो डेप्थ है आपकी कम होगी, तो उस केस में जो आपका Earthquake या जो भी भूकंप उस क्षेत्र में आ रहा है उसका प्रभाव क्षेत्र कम होगा। लेकिन इस केस में क्या होगा कि जो उत्केंद्र क्षेत्र है, एपिसेंटर क्षेत्र में विनाश जो है अधिक होगा। यानी कि कहने का मतलब है कि जब भूकंप आएगा तो इस तरीके से इसके परपेंडिकुलर जो है अगर हम ग्राउंड पर लें और जो जो प्रभावित होने वाला जो क्षेत्र होगा इस तरीके से जो है चारों ओर जो है डायमीटर के रूप में जो प्रभावित होगा क्षेत्र, तो उसमें क्या होगा कि प्रभावित क्षेत्र तो होगा लेकिन विनाश क्या होगा इस केस में फ्रेंड, विनाश क्या होगा, उत्कीर्ण क्षेत्र में विनाश जो है अधिक होगा। अगर यही अगर यही जो है ग्राउंड लेवल से अगर डेप्थ जो है 10 किलोमीटर की जगह अगर ये होती है आपकी जो है 50 किलोमीटर के अप्रॉक्स होती। फ्रेंड इसको ध्यान से समझिए, ये आपका ग्राउंड लेवल है, ग्राउंड लेवल से जो है 50 किलोमीटर की डेप्थ पे मान लीजिए कि आपका जो है 4.0 जो है इंटेंसिटी, 4.0 इंटेंसिटी का आपका जो है Earthquake आ रहा है। तो उस केस में क्या हुआ कि ग्राउंड लेवल से 50 किलोमीटर की गहराई है, तो इस केस में क्या हुआ कि फोकस आपका, फोकस की जो डेप्थ है वह काफ़ी ज़्यादा है। तो इस केस में क्या हो जाएगा कि जो आपकी फोकस की डेप्थ है वह काफ़ी अधिक होगी, काफ़ी ज़्यादा है। तो इस केस में क्या होगा कि भूकंप का प्रभाव क्षेत्र क्या हो जाएगा, विस्तृत हो जाएगा, लेकिन विनाश कम होगा। अब क्या हुआ कि फोकस आपका बहुत अधिक डेप्थ पे है, 50 किलोमीटर डेप्थ है, तो काफ़ी अधिक डायमीटर को जो है, काफ़ी अधिक जो है डायमीटर पे आपके लोगों को पता चल जाएगा कि कहीं ना कहीं जो है भूकंप आया है, यानी कि उन्हें जो है भूकंप की हल्की जो है ग्राउंड शेकिंग जो है महसूस होगी। बट क्या होगा फ्रेंड, इस क्षेत्र में, इस पर्टिकुलर क्षेत्र में, जिस क्षेत्र में भी ये आया या इसके आसपास जो है विनाश सबसे कम होगा। यह आपको ध्यान में रखिए, नुकसान सबसे कम होगा, क्योंकि ग्राउंड से जो उसकी डेप्थ थी वह काफ़ी होगी। तो फोकस हो गया, एपिसेंटर हो गया, इन चीज़ों को आप समझिए, इंटेंसिटी को समझिए, क्योंकि जो भी इंटेंसिटी होती है वह रिक्टर पैमाने पर मापी जाती है, जो भी Earthquake की इंटेंसिटी होती है रिक्टर पैमाने पर। और जो हम ग्राफ जो बनाते हैं तो ग्राउंड लेवल से नीचे जो है हम जो है पॉटहोल बनाते हैं, कहीं जो है गड्ढे बनाते हैं, कुछ जो है मीटर की डेप्थ पर, वहाँ जो है हम जो है सिस्मोलॉजी जो है लगाते हैं। इस तरीके से आप जो है डायग्राम देखिए, इस तरीके से आपका जो है सिस्मोलॉजी लगता है। तो इसमें क्या होता है कि जो भी आपका जो ग्राफ पर प्लॉटिंग होगी, यानी कि जब भी रिक्टर स्केल पर आपको जो है इंटेंसिटी महसूस होगी, तो यहाँ क्या हुआ कि यहाँ आपका जो है ये जो पेन लगी होती है, यानी कि इस तरीके से आप देखिए, इस तरीके से एक जो है अरेंजमेंट होता है, अरेंजमेंट होता है। तो यहाँ पे एक जो है इस, इसमें जो है इस पेपर पे जो है, इस पे जो है ग्राफ पेपर जो है फोल्ड रहता है, एक रोटेटिंग ड्रम है, इस पे ग्राफ पेपर फोल्ड होता। अब जैसे ही आपका जो है उस क्षेत्र में, उस पर्टिकुलर एरिया में जैसे ही कोई Earthquake आया, तो इस पेन के जरिए क्या होता है, इस ग्राफ पे जो है इस तरीके से फ्रेंड यहाँ पे देखिए, इस तरीके से जो है जिस तरीके के आपके ग्राउंड में जो है सेकिंग होगी, उस तरीके से जो है इस ग्राफ पे जो है इस तरीके से जो है ग्राफ जो है प्लॉट होते रहता है। तो इसे हम जो है सिस्मोग्राफ कहते हैं। तो यह सब जो है फ्रेंड आपका सिस्मोलॉजी के अंतर्गत आता है, भूकंप विज्ञान के अंतर्गत जो है इसका अध्ययन किया जाता है। अब जो भी आपका ग्राफ बनेगा इस पेपर पर जो है इस तरीके से ग्राफ जो है ड्रॉ होता रहेगा। उसके बाद आपको पता चल गया कि इंटेंसिटी इतनी है और सिस्मोग्राफ को आप बाद में देखेंगे तो उसका जो है स्टडी कर सकते हैं। तो फ्रेंड इस तरीके से जो है स्टडी किया जाता है। यहाँ देखिए ये वायर है, इस तरीके से प्लेटफॉर्म है, वायर है, यहाँ से डैम्पिंग मैग्नेट है, इसमें वेट लटका हुआ है, यहाँ से इसमें पेन अटैच हुई है और ये रोटेटिंग ड्रम में जो है पेन चलती रहेगी। जैसे जैसे आपका अर्थ में जो है हलचल होगी तो ये रोटेटिंग ड्रम घूमते रहेगा, तो इसमें जो आपका पेन के ज़रिए जो है ग्राफ जो है प्लॉट होते रहता है। फ्रेंड आज का जो हमारा लेक्चर था इसमें हमने इंटरनल स्ट्रक्चर और और ऑफ़ जो है अर्थ को देखा। थोड़ा जो है हमने जो है आपकी जो Earthquake की बात की कि Earthquake क्या है, क्योंकि आप जानते हैं कि जो Earthquake है फ्रेंड इसमें जो आर आर जो रैंडम रबल जो मैशनरी थी जब गारे की चिनाई से किया गया तो उस टाइम में इसके जो है ज़्यादा जो है अच्छे जो है रिजल्ट जो है देखने को हमें जो है नहीं मिले हैं। तो फ्रेंड इस तरीके से जो है Earthquake रेजिस्टेंट बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का जो आपका आज का जो टॉपिक था भूकंप कैसा था। अब हमने कहा कि जो अर्थ के नीचे की जो हमारी रॉक्स हैं उनमें हमारी क्या होता है पोटेंशियल एनर्जी या इलास्टिक एनर्जी जो है स्टोर हो जाती है। अब जब स्टोर हुई एनर्जी क्या होती है, जब एकदम जो है बस्ट होगी यानी कि मुक्त होगी तो आपकी जो हलचल होना जो है स्वाभाविक है, क्योंकि हम क्या हो रहा है कि किसी रॉक के जो है किसी पर्टिकुलर माना ये माना ये पूरा अर्थ है, इसके हम किसी एक हिस्से पर जो है दबाव देते रह रहे हैं, यानी कि उस पर जो है दाब लगाते जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं अंदर जो इंटरनल जो प्लेटें होती हैं, पेसिव प्लेटें या ये इस तरीके की जो प्लेटें होती हैं, वो जो सेकंड लेक्चर में बात करेंगे तो उनमें जो है हलचल या मूवमेंट जो है आपको देखने को मिलता है। इस तरीके से जो है Earthquake जनरेट होता है। सो फ्रेंड्स मुझे आशा है कि आपको जो है लेक्चर अच्छा लगा होगा। प्लीज़ जो है अगर लेक्चर आपको अच्छा लगा जो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जो है जो नए जो है इस टॉपिक के साथ जुड़े या जिन्होंने जो है इस नए चैनल को जो है देखा, प्लीज़ जो है सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you for watching.